तो हेलो दोस्तों, मैं हूं अवनीश और आप देख रहे हो सुपर स्टॉक एडवाइजर। दोस्तों, जब pc jeweller ये वाले लेवल पे भाग रहा था तब मैं आप लोगों को बताया था कि देखिए इसमें बहुत अग्रेसिव होकर खरीदारी आप लोग मत करिए। अभी इसका ट्रेंड जो है थोड़ा सा रिवर्स हो चुका है, ऊपर हाई बना चुका है और पीछे वाला जब तक हाई ब्रेक नहीं होता है तब तक इसमें जो है दिक्कत रहेगा। देखिए मैं आप लोगों को क्लियर बताया था कि ये वाला जो हाई है ये इंपॉर्टेंट अब रेजिस्टेंस बन जाएगा इसका, और यहाँ से देखिए क्योंकि ये रेजिस्टेंस था और अब जो है ब्रेक हो गया है तो अब सपोर्ट बन जाएगा, ठीक है ना। तो क्योंकि यहाँ पे देखिए जब यहाँ से हम लोग इस तरह से एक लाइन रोकिए थे तो ये ऊपर से कई बार इस लेवल पर सपोर्ट लिया है, ठीक है। उसके बाद सपोर्ट लेने के बाद ब्रेक किया, उसके बाद फिर से अब रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो अभी मैं क्लियर आप लोगों को बोला था कि इसमें खरीदारी नहीं करना है, इसमें लोअर सर्किट लग रहा है, छूट रहा है, लग रहा है, छूट रहा है। अभी तो मान लेते हैं कि ठीक है, बीस पैसा इसका जो है छूट गया है लोअर सर्किट यहाँ पे चौहत्तर पाँच पे है, चौहत्तर बीस पे ट्रेड करा तो पंद्रह बीस पैसे का जो है देखिए अभी भी यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जा रहा है। जो ही थोड़ा सा अपर सर्किट लग रहा है, छूट रहा है, लग रहा है, छूट रहा है, यही कर रहा है दिन भर, ठीक है ना। तो अभी इसमें क्या करना चाहिए, देखिए मेरे समझ से अगर आपके पास इसमें इक्विटी शेयर है, होल्ड है पहले से, तो देखिए इसमें मुझे अभी के सिचुएशन में तो जो दिख रहा है ना वो बिल्कुल सपोर्ट पे है, तो यही सपोर्ट पे ये लोअर सर्किट लगा रहा है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, लेकिन ठीक है, फिर भी इसमें जो व्यू रहेगा मेरा गिरावट का ही रहेगा। देखिए मैं तो आप लोगों को एक ही सलाह दूंगा कि देखिए अब पचहत्तर से यहाँ पे मैं देख लेता हूँ पहले कितना परसेंट का हम लोगों को मेरे स्ट्रेटजी में आपको लॉस हो सकता है या फिर घाटा लग सकता है। देखिए यहाँ पे पचहत्तर से अगर हम लोग देखेंगे तो पचहत्तर से तिरासी, बाईस, बारह मतलब परसेंट, बारह परसेंट का यहाँ पे इस स्ट्रेटजी में रिस्क रहेगा। लेकिन यहाँ पे जो बेनिफिट भी आपको रहेगा इनडायरेक्टली बेनिफिट रहेगा, वो लगभग आप लोगों को बहुत अच्छा खासा इनडायरेक्टली बेनिफिट रहेगा, वो उनसठ साठ रुपये तक का। अब मेरे कहने का मतलब क्या है कि देखिए इस लेवल पे हम लोगों को जो है ना वो अपने शेयर जो है वो बेच देने चाहिए, ठीक है। लो लेवल एकदम टच किया है, यहाँ पे तीन बार लो बना गया है, अगर ब्रेक करेगा तो पैनिक गिरावट आएगी। तो इस लेवल पे पहली बात कि हम लोगों को इसका जो है शेयर बेच देना चाहिए। अगर ये ऊपर जाता है तो समझ लीजिए अगर हम चौहत्तर पे बेचेंगे हम लोग तो फिर हमको इसको तिरासी के ऊपर बाय करना पड़ेगा। कितने के ऊपर? तिरासी के ऊपर बाय करना पड़ेगा। तो हमारा रिस्क वहीं बारह परसेंट का है, मतलब बारह परसेंट हम लोगों का जो रहेगा और ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा उतनी ही क्वान्टिटी बाय करने के लिए। तो चौहत्तर पे तो मैं इसमें सेल ही रहूँगा, तिरासी के ऊपर जब तक नहीं जाता है तब तक मैं इसमें बुलिश नहीं होने वाला हूँ, और तिरालीस के ऊपर जाएगा तभी इसमें जो है अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम आएगा, वरना ये दबाव में रहेगा और या तो यहीं पे कंसोलिडेट करेगा या फिर थोड़ी थोड़ी बहुत जो है धीरे धीरे जैसे इस तरह से गिरावट आई है उसी तरह की गिरावट यहाँ पे देखने के लिए छोटी छोटी मिल सकती है, थोड़ा थोड़ा मतलब स्लोली स्लोली गिर सकता है इस तरह से। तो कुल मिला के कहने का व्यू निगेटिव है, पहले से ही निगेटिव है, अब भी निगेटिव है, तो आप लोग देख लीजिएगा। मेरे समझ से अभी इसमें खरीदारी तो बिल्कुल अभी अवॉइड करना चाहिए।
तो देखते हैं तिरासी रुपये को अगर ब्रेक कर देता है, थोड़ा सा होल्ड कर लीजिए, हो सकता है कि तिरासी रुपये को ब्रेक कर दे, क्योंकि देखिए लो पे है, तो ये लो जब होता है ना तो कुछ भी कहना गलत हो जाता है। तो देख लीजिए, थोड़ा सा होल्ड करिए, अगर रिकवरी आ जाती है तो अच्छी बात है, वरना इसको जो है सेल करने में ही भलाई रहेगा। तिरासी रुपये के ऊपर जाता है तब इसमें खरीदारी करिए और अच्छा खासा आपको टारगेट मिलेगा। सबसे पहला सौ रुपये का मिलेगा और उसको ब्रेक करेगा तो ऊपर आप लोग जितना ढाई सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार बोलते हो वो सब देगा, ठीक है ना। तो फिलहाल के लिए वही स्ट्रेटजी आप लोग अपनाइए, ठीक है। तिरासी रुपये के नीचे जब तक है तब तक निगेटिव व्यू रखिए, तिरासी रुपये के ऊपर जब जाएगा तब आप लोग पॉजिटिव व्यू रखिएगा, ठीक है ना। तो आप लोग देख लीजिएगा, मेरे समझ से अभी इसमें गिरावट का ही मोमेंटम रहेगा। लो है जब तक तब तक सस्टेन किया तब तक तो ठीक है, आज भर। कल अगर ब्रेक करता है तब तो फिर भयंकर गिरावट होगी, ठीक है ना। तो वो देख लीजिए, आज अगर रिकवर कर जाता है शाम तक तो ठीक है, मार्केट को भी रिकवर करना चाहिए ऐसे सिचुएशन में। तो देखते हैं, ठीक है ना, क्या होता है। आप लोग अगर चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं या फिर SWING TRADING करना चाहते हैं, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरे WhatsApp का भी नंबर है, अगर आप लोग प्राइवेट सजेशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।